नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने संस्थान टारगेट विद alok ऑनलाइन क्लासेस में। हम लोग एक ऐसी श्रृंखला TGT/PGT जो आपके लिए अध्यापक बनने की श्रेणी में सबसे पहली आकांक्षा, पहली सपने या पहले पायदान पे होती है। आज उसी के तहत हम फिर से आपके सम्मुख आए हैं। किस लिए? ताकि किसी एक टॉपिक पर हम आपसे चर्चा कर सकें। यूं तो हमारे इस TGT/PGT में नागरिक शास्त्र विषय में अनेक सिलेबस आपको दिखेंगे और ऐसे प्रत्येक सिलेबस के एक-एक बिंदु पर और उससे संबंधित जो अवधारणा है, जितने टॉपिक हैं, उन पर कौन सी पुस्तक सर्वश्रेष्ठ है, कौन सी आपको लेनी है, इस पर हम चर्चा जरूर करेंगे। लेकिन आज अगर हम बात करें नागरिक शास्त्र अथवा राजनीति शास्त्र, एक ऐसा विषय जिसमें राजनीतिक अवधारणाएं, राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक विचारक, अगर हम बात करते हैं इन सब महत्वपूर्ण बिंदु की, इन सब महत्वपूर्ण टॉपिक की, तो आप देख रहे होंगे कि अगर कभी इनमें से कुछ शब्द लिया जाए, जैसे इसके अतिरिक्त अगर मैं भारतीय संविधान को हटा दूं तो आपको पता है सारी आधारशिला समाप्त हो जाएगी। लेकिन ये ऐसी परीक्षा है जिस परीक्षा में ये, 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 बाकी अभी मैंने सिलेबस पे चर्चा की नहीं तो आईआर भी बात नहीं की, मैंने पब एड की बात नहीं की, जबकि मुझे सब करनी है। मैं फिर बता दूं, आपको सब अलग से सुनना है, अलग से देखना है। आज के टॉपिक की अगर हम बात करें तो राजनीतिक अवधारणाओं की बात की जाए, स्वतंत्रता, समानता, उदारवाद, फांसीवाद, नाजीवाद, बड़े नाम आपको मिलेंगे। लोकतंत्र, फिर एक नाम ले लीजिए, नागरिक शास्त्र किसके लिए पढ़ रहे हैं आप? आप कहते हैं भैया हम भारत के नागरिक हैं, कौन है हम? भारत के नागरिक हैं। अगर हम भारत के नागरिक हैं तो हमारी नागरिकता क्या है? हम नागरिक हैं, ये बात की पुष्टि कैसे होगी? क्या हम कुछ अधिकार लेकर बैठे हैं तब नागरिक हैं, या हम कह देने मात्र से नागरिक हैं? आज किस पर ज़िक्र करूँ? आज एक ऐसे टॉपिक पर चर्चा की जाए जो आपके जहन में बड़े सवाल लेकर बैठा है। नागरिकता संबंधित जितने बाद में विवाद के मुद्दे आए, आप कहते सी ए ए आया, एनआरसी आया, सब क्या है, सब पर बृहद चर्चा होगी, लेकिन वास्तव में ये शब्द आया कहाँ से, इसकी शुरुआत हुई कहाँ से, ये शब्द आया कहाँ से, इसकी शुरुआत हुई कहाँ से, हम इस पर ज़रूर एक बार बात करें। नागरिक अर्थात नागरिकता कोई आज की अवधारणा नहीं है, ये बड़ा प्राचीन और व्यापक शब्द है। आप कह सकते हैं नागरिकता नागरिकों के लिए एक भाववाचक संज्ञा है। नागरिकता नागरिकों के लिए एक भाववाचक संज्ञा संज्ञा है और यह अत्यंत प्राचीन अवधारणा है। अर्थात आप कहेंगे कि ये अगर प्राचीन अवधारणा है तो प्राचीन से हम नागरिक क्यों नहीं कहलाए, अब हम नागरिक क्यों कहला रहे हैं? आपके मन में सवाल आएगा, 26 जनवरी 1950 के पहले हमें भाग दो क्यों नहीं मिला, भाग दो के अधिकार क्यों नहीं मिले, हम नागरिक क्यों नहीं थे, हम भारत की प्रजा बनकर क्यों रह रहे थे? कई ऐसे सवाल आपके मन में आएँगे। किससे संबंधित? नागरिकता के प्रावधान से संबंधित। सबसे पहली बार अगर कहा जाए, सबसे पहली बार नागरिकता शब्द की अवधारणा किसने प्रस्तुत की, तो आप कहते हैं सबसे पहली बार यह अवधारणा सबसे प्राचीन महत्वपूर्ण विचारक अरस्तु द्वारा लाया गया। इसलिए आप दूसरे शब्दों में इन्हें नागरिकता का जनक भी कह सकते हैं। दूसरे शब्दों में आप ऐसे अरस्तु को नागरिकता का जनक कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने नागरिकता शब्द की अवधारणा दी, किंतु यह नागरिकता कौन सा जो अरस्तु ने दिया है, अरस्तु की नागरिकता में अधिकार समाहित नहीं है। अरस्तु की नागरिकता में अधिकार समाहित नहीं है तो क्या समाहित है, इस पर चर्चा किया जाए। अरस्तु किसे नागरिक मानेंगे, इस पर बात करा जाए। अरस्तु की नागरिकता कर्तव्य आधारित थी। अरस्तु की नागरिकता कर्तव्य आधारित थी और ये नागरिकता मध्यकाल तक यूँ ही चलती रही। अर्थात मध्यकाल तक इसमें कर्तव्य ही समाहित रहे और वर्तमान में वर्तमान में अर्थात आप कह सकते हैं आधुनिक काल में जाकर ऐसी नागरिकता में अधिकारों का समावेश हुआ है। ऐसी नागरिकता में आधुनिक काल के आते आते, अर्थात जब अरस्तु एथेंस में प्राचीन काल में नागरिकता की बात कर रहे हैं, तब वह कर्तव्यों की बात कर रहे हैं। और धीरे धीरे जब वो कर्तव्यों से आगे बढ़ रहे हैं तो मध्यकाल तक वही प्रक्रिया चल रही है, वही व्याख्या चल रही है, कोई परिवर्तन नहीं है। लेकिन आधुनिक काल आते आते जब लोगों ने जान लिया कि नागरिकता एक अधिकार है, तब ऐसी नागरिकता में एक अधिकार समाहित हुआ। एक महत्वपूर्ण तत्व है अधिकार, एक महत्वपूर्ण तत्व है अधिकार, वो समाहित हुआ। देखिए, नागरिकता अगर पूछा जाए किस शासन पद्धति में मिलेगी, राजतंत्र अथवा मोनार्की या लोकतंत्र जिसे आप डेमोक्रेट कहेंगे, कहाँ मिलेगी? नागरिकता जो अवधारणा है आपको कहाँ दिखेगी, राजतंत्र अथवा मोनार्की या डेमोक्रेट अथवा लोकतंत्र में? तब आप कहते हैं कि नागरिकता लोकतांत्रिक अवधारणा है। कैसी अवधारणा है? लोकतांत्रिक अवधारणा है।
क्यों? क्योंकि जब लोकतंत्र समाहित हो जाता है शासन में, तब आप जन बन जाते हैं। लोक मतलब पब्लिक, और पब्लिक की हिंदी जन, जन मतलब लोक, अर्थात तब आप निवास करने वाले लोग अथवा निवास करने वाली जनता में समाहित हो जाते हैं। और जब कभी राजतंत्र होता है, इसका सिंपल सा मतलब होता है एक राज्य विशेष अथवा एक राजा विशेष का शासन, और ऐसा राज्य विशेष अथवा राजा विशेष हमेशा निरंकुशता की बात करेगा। किसकी बात करेगा? निरंकुशता। थॉमस हॉब्स की बात करेगा, लेवियाथन की बात करेगा। अर्थात वो कहेगा सर्वोच्च अधिकार मेरे पास है, मैं समान अधिकार नहीं दूँगा कि आपको ये लगे कि मैं नागरिक होने के नाते ले सकता हूं, कभी नहीं। क्यों? क्योंकि राजतंत्र में मैं राजा हूं और आप कौन हैं? आप मेरे राज्य में निवास करने वाली प्रजा हैं, और प्रजा का कोई अधिकार नहीं होता। प्रजा को वही अधिकार मिलता है जितना राजा उसे सौंप दे, जो राजा उसे दे दे। इसलिए प्रजा के पास जो अधिकार है वो क्षणिक अधिकार है और वो उसे अधिकार भी नहीं कह सकता। वो कह सकता है कि मुझे राजा द्वारा दिया गया ये इतने तत्व है, और जब चाहे तब राजा छीन लेगा। क्यों? क्योंकि ऐसा राजा निरंकुश है, असीम है, अदेय है, अपरिवर्तित। बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब आप मान के चलें कि भारत में आरंभ से नागरिकता तो रही नहीं होगी, भारत में आरंभ से नागरिकता तो आपको मिली नहीं होगी। क्यों? क्योंकि स्वतंत्रता के पूर्व भारत एक राज्य है ही नहीं। उपनिवेश हो सकता है, उपनिवेश हो सकता है, एक क्षेत्र प्रभुत्व हो सकता है, लेकिन राज्य नहीं है। क्यों? क्योंकि राज्य में पाई जाने वाली कुछ अनिवार्य तत्व जो कि राज्य को मजबूत करते हैं, जैसे ये चार तत्व मैंने लिखा, राज्य की अनिवार्य चार तत्व हैं, ये मान्य चार तत्व हैं, राज्य इसी पर टिकता है। अब देखिए, राज्य अगर इस पर टिकता है तो निश्चित भूभाग चलिए मान लिया जाए, कहाँ तक था? कहीं ऐसा था ही नहीं कि बता सकूँ कि भारत यहाँ से यहाँ तक संबंधित है। तब पूर्वी एशियाई देश में समाहित था। सिक्किम में भी ब्रिटिश अपना कार्य कर रहे हैं तो वो भारत से जुड़ा हुआ लग रहा है। तिब्बत में भी इनके जहाज़ बेड़े हैं तो लगता है वो हमारे तरफ़ है, या लगता है कि वो जो अरुणाचल प्रदेश है वो तिब्बत का है। अजीब उहापोह की स्थिति का भारत है। पर्याप्त जनसंख्या हो सकती है, चलिए मान ले। फिर सरकार, कौन सी सरकार है? मुगल सम्राट थी और अब कौन है? ब्रिटिश सरकार है। ये भी अस्थिरता पर है। अर्थात सरकार जनता द्वारा चयनित नहीं है। सरकार वो है जो जितना अपना प्रभुत्व दिखा सके, जितना उस पर अपनी शक्ति का प्रयोग करके अपने शासन में कर सके, ऐसी सरकार चल रही है। संप्रभुता सबसे अनिवार्य तत्व राज्य का माना जाता है, भारत में है ही नहीं। भारत में है ही नहीं। संप्रभुता वो तत्व होता है जो स्वतंत्रता की सर्वोच्च पुष्टि करता है। जब आप आंतरिक और बाह्य दोनों रूप से स्वतंत्र हो, तब आप क्या होते हैं? तब आप संप्रभु होते हैं। आंतरिक रूप में अस्थिरता है, बाह्य रूप में ब्रिटिश हमारे ऊपर है, कल को ब्रिटिश चले जाएँ तो कोई और हमारे ऊपर शासन कर सकता है। ऐसी अवधारणा, ऐसी परिस्थिति भारत में विराजमान है। तो आपको क्या लगता है, स्वतंत्रता के पूर्व भारत में नागरिकता है क्या? है ही नहीं। अर्थात जब भारत राज्य नहीं है तो राज्य में निवास करने वाली जनसंख्या, जनता है ही नहीं। और जब जनता नहीं है तो किस राज्य की जनता, किसे नागरिक माना जाए? किस राज्य के लोग अपने को कहें कि मैं स्थायी राज्य का निवासी हूँ, ये राज्य मेरा स्थायी निवास है, कैसे कहा जाए? इसलिए स्वतंत्रता के पूर्व भारत राज्य नहीं है, भारत उपनिवेश दिख रहा है। यही कारण है कि भारत में नागरिकता जैसी अवधारणा नहीं है। इन्हीं अधिकारों को प्राप्त करने के लिए भारत में स्वतंत्रता की लड़ाइयाँ लड़ी जा रही हैं। और आप मान के चलिए, इस संग्राम ने, इस आंदोलन ने भारत में ऐसा व्यापक परिवर्तन किया कि भारत 26 जनवरी 1950 से एक स्वतंत्र गणतांत्रिक देश बनकर उभरा। और जब भारत एक स्वतंत्र और गणतांत्रिक देश होकर उभरा, तब भारत में निवास करने वाले लोग भारत की जनता कहलाए और यही लोग भारत के नागरिक कहलाए। यानी भारत में ऐसी नागरिकता की अवधारणा 26 जनवरी 1950 के बाद स्थापित हुई। तो यहाँ तक क्लियर हुआ होगा मुझे लग रहा है। ये नागरिकता देखने में बड़ा इजी लगता है। देखन में छोटे लगे, घाव करे गंभीर। अगर घाव गंभीर ना करते तो सी ए ए एन आर सी बिना समझे हम क्यों लड़ रहे होते? अगर हम समझ लिए होते तो हमें लगता ये तो उन छह समुदायों की बात कर रहा है जो अस्थिर होकर इधर उधर घूम रहे हैं। हम क्यों परेशान हो? हम तो भारत के निवासी हैं। बात समझ में आ रही है? ये क्या है? ये नागरिकता की वो अवधारणा है जो प्राचीन से हम लोग झेल रहे हैं। चूँकि अब नागरिकता की बात आई तो एक मुख्य तत्व और समझ लीजिए। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो वास्तव में आपके लिए एक आश्चर्यजनक फैक्ट होगा और एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा। चूँकि अमेरिका का संविधान, अमेरिका का संविधान विश्व का पहला लिखित और लोकतांत्रिक संविधान है। यानी विश्व का पहला निर्मित संविधान अगर कहीं है तो अमेरिका का संविधान है। इसीलिए अमेरिका के राष्ट्रपति को विश्व का प्रथम नागरिक माना जाता है। भारत में कौन होगा प्रथम नागरिक? आप यही से पुष्टि कर सकते हैं कि भारत में भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? भारत का राष्ट्रपति होता है। विश्व का प्रथम नागरिक कौन कहलाता है? अमेरिका का संविधान पहला लिखित लोकतांत्रिक संविधान है, इसलिए अमेरिका का राष्ट्रपति विश्व का प्रथम नागरिक कहलाता है।
बात क्लियर हुई? सारे महत्वपूर्ण फैक्ट हैं नागरिकता से संबंधित जो आपको लेकर चलना होगा। अब तक हमने प्राचीन अवधारणा देखी कि किस प्रकार नागरिकता का उदय हुआ है अरस्तु के काल में, एथेंस में, और कैसे कैसे नागरिकता मध्यकाल तक वही रूप लिए हुए बैठी है, और भारत में नागरिकता की स्थिति क्या है, राजतंत्र और लोकतंत्र में नागरिकता कहाँ फलेगी फूलेगी, हमने अब तक ये देखा। अब देखते हैं वर्तमान में ऐसी नागरिकता कब अधिकारों में परिवर्तित हो गई, तो कहा गया वर्तमान में ऐसी नागरिकता फ्रांसीसी क्रांति से अस्तित्व में आई। वर्तमान में ऐसी नागरिकता फ्रांसीसी क्रांति से अस्तित्व में आई, अर्थात 1688 की गौरवपूर्ण क्रांति किसके समय की क्रांति है? थॉमस हॉब्स और जॉन लॉक उस समय विचारक हैं। थॉमस हॉब्स और जॉन लॉक उस समय विचारक हैं, तब की ये क्रांति है। अर्थात वर्तमान में अगर कहा जाए नागरिकता जो आज आपको दिखती है, बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि डाउट यही परेशान करेगी। अरस्तु ने कहा नागरिक कौन, जो राज्य में जन्म ले रहा है वो नहीं। अभी इस पर व्यापक चर्चा करेंगे। अरस्तु ने सिंपल कहा कि जो व्यक्ति कर्तव्य कर रहा है वो नागरिक है एथेंस में। अर्थात पहली बार अरस्तु ने नागरिक के बारे में बताया। मध्यकाल तक कर्तव्य आधारित नागरिकता चली आ रही थी। भारत में 26 जनवरी 1950 के बाद जब भारत लोकतांत्रिक हुआ तब नागरिकता आई। फिर हमने पढ़ा राजतंत्र में प्रजा होती है, नागरिक नहीं होते। इसका मतलब वर्तमान नागरिकता क्या है? तो वर्तमान नागरिकता फ्रांसीसी क्रांति और 1688 की गौरवपूर्ण क्रांति कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में हुई थी। इसका परिणाम है, किसका परिणाम है? इनका परिणाम है। इसी क्रांति की देन है, इन्हीं दोनों क्रांति का प्रभाव या देन है कि हम नागरिकता को अधिकारों की तरह प्राप्त करते हैं। हम नागरिकता को अधिकारों की तरह प्राप्त करते हैं। अर्थात आज जब आप कहते हैं ना जन्म से नागरिकता, और नागरिक है तो अधिकार है। कौन सा अधिकार है? शिक्षा पाने का, अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा पाने का, आपदा के समय संरक्षण पाने का, आपदा के समय सार्वजनिक वितरण में हिस्सा मेरा भी हो, इसका अधिकार मेरा अधिकार है।
जीवन को गरिमामय पूर्ण रूप से जीने का मेरा अधिकार है और ये जन्म से मुझे अधिकार आपने दिया है। क्यों दिया है? क्योंकि हम भारत के नागरिक हैं। क्यों दिया है? क्योंकि हम इस देश के, यानी जिस देश की नागरिकता है, उस देश के नागरिक हैं, इसलिए ये हमारा अधिकार है और हम अपने अधिकारों के तहत आपसे नागरिकता की पुष्टि कराते हैं, हम कर्तव्य के तहत नहीं। ये कौन कहता है? ये वर्तमान अवधारणा कहती है। यानी अधिकारों की बात कौन कर रहा है? वर्तमान कह रहा है, जबकि पहली बार नागरिकता की अवधारणा देने वाले अरस्तु ने मात्र इतना कहा था। अरस्तु ने कहा था, ऐसे लोग जो राजकीय अथवा न्यायिक कार्यों में लिप्त है, वही क्या है? वही नागरिक है। वर्तमान और प्राचीन की अवधारणा समझिएगा नागरिकता की, वरना आपको लगेगा कि ये तो जन्मजात मिला है, बिल्कुल नहीं मिला। अरस्तु ने कहा, मैं उन्हीं को नागरिक मानूँगा जो राजकीय कार्यों अथवा न्यायिक कार्यों में लिप्त हैं। मैं सबको नागरिक नहीं कह दूँगा कि राज्य में जन्म ले लिया तो आप नागरिक हैं। ये परसेंट कितना रहा होगा एथेंस में? मुश्किल से दस प्रतिशत। बाकी नब्बे प्रतिशत कौन थे? नब्बे प्रतिशत में इन्होंने गैर नागरिक को रखा। सोच लीजिए, एक ऐसा विचारक जिसने नागरिकता को कर्तव्यों में बाँध दिया। और आज हमने फ्रांस और इंग्लैंड की क्रांति से प्रेरित होकर अधिकारों को मांग लिया। इसने कहा, स्त्री, बच्चे, दास, विदेशी, ये टोटल कितने हैं? इनकी संख्या ज़्यादा है, केवल संख्या मात्र ज़्यादा है, लेकिन ये राजकीय और न्यायिक कार्य नहीं करते, इसलिए ये मेरे हिसाब से नागरिक नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि मेरा नागरिक वो होगा जो राज्य में जन्म लेने से नागरिक नहीं बनेगा, वो राज्य में कर्तव्य करे, राज्य का नाम उससे हो तब वो मेरा नागरिक कहलाएगा, अरस्तु कहते हैं। महात्मा गांधी जी ने भी तो यही कहा है। गांधी जी ने कहा, अगर हम अपने कर्तव्यों को पूर्ण रूप से कर लेते हैं तो अधिकारों के लिए हमें दूर तक जाना नहीं पड़ेगा, अर्थात हमें ये नहीं गाना पड़ेगा कि हम कौन हैं, हम भारत के नागरिक हैं, इसलिए हमें अधिकार दो।
ऐसा फिर नहीं करना होगा कि हमें आपको जगाने के लिए गांधी जी कहते हैं कि अगर आप और हम अपने कर्तव्यों पर ध्यान दें तो अधिकार स्वतः हमको मिल जाएँगे। हमें अधिकारों के लिए चिल्लाना नहीं पड़ेगा, लेकिन हम आप कर्तव्य नहीं करते। इसीलिए भारतीय संविधान में हमें भाग चार क के रूप में एक अलग तत्व लाना पड़ा जो मौलिक कर्तव्य कहलाया। आप कर्तव्य करें तब अधिकार मिलेगा। तो ये अगर स्वतः आप समाहित कर लें अपने अंदर तो आपको अधिकारों के लिए दूर तक नहीं जाना होगा। किसने कहा? हमारे राष्ट्रपिता गांधी जी ने कहा। इसका मतलब अरस्तु वर्तमान नागरिकता के बिल्कुल विपरीत सोच रखते थे और वो मानते थे कि नागरिकता अधिकार स्वरूप ना हो, बल्कि कैसा हो, कर्तव्य आधारित हो। वर्तमान में अगर मैं कहूँ तो अभी हमने आपने देखा फ्रांस और इंग्लैंड की क्रांति के बाद नागरिकता जन्म ले रही है। फ्रांस और इंग्लैंड में क्रांति के बाद नागरिकता जन्म ले रही है, जो अधिकार समाहित है। अब आप कह सकते हैं कोई नागरिक होगा, अर्थात अब हम वर्तमान नागरिकता की परिभाषा कर सकते हैं। अब हम वर्तमान नागरिकता की परिभाषा कर सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति जो किसी राज्य का सदस्य है, प्रत्येक व्यक्ति जो किसी राज्य का सदस्य है और उस राज्य द्वारा उसे कुछ सामाजिक और राजनैतिक अधिकार मिले हैं। कोई व्यक्ति नागरिक है, अर्थात नागरिकता की परिभाषा क्या हुई? प्रत्येक व्यक्ति जो किसी राज्य का सदस्य है और उसे उस राज्य द्वारा कुछ सामाजिक और राजनीतिक अधिकार प्राप्त हैं, वही व्यक्ति नागरिक कहलाते हैं और उनको प्राप्त अधिकार क्या कहलाता है? नागरिकता कहलाता है। ऐसे व्यक्तियों को प्राप्त अधिकार नागरिकता कहलाता है। किंतु शर्त क्या है? शर्त है, बाध्य नहीं है। आप याद करिए शर्त भाग चार का, आपको इसमें दिखेगा। शर्त यह है, ऐसा व्यक्ति उस राज्य के प्रति भावनात्मक जुड़ाव रखता हो, उस राज्य के प्रति भावनात्मक जुड़ाव, राज्य के प्रति सम्मान आदर उसके मन में हो, राज्य की गरिमा को गिरने ना देना चाहता हो, तथा राज्य के प्रति दिए गए कर्तव्यों का पालन अवश्य करता हो। प्रत्येक व्यक्ति का यह कर्तव्य होगा कि भाग चार का स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश। कितने? कहा गया ग्यारह मौलिक कर्तव्य। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा शामिल। क्या कहा गया? प्रत्येक व्यक्ति का यह कर्तव्य होगा कि वह अपने देश के प्रति सम्मान रखे, राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत का आदर करे, राष्ट्र के प्रति प्रेरित करने वाले वाक्यों को हृदय में सजोए रखे, राष्ट्रीय आंदोलन के जो नायक हैं उनका सम्मान करे, राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करे। मत करिए, कहीं सजा दिया गया नहीं। क्यों? क्योंकि ये तो भावनात्मक जुड़ाव होता है ना, और ये विदेशियों को समर्पित नहीं होता, गैर नागरिकों को समर्पित नहीं होता। क्योंकि आप अपने राज्य के, अपने देश के, इसलिए आप पर यह कर्तव्य आरोपित करता है। अर्थात राज्य के कुछ कर्तव्य होते हैं जो आप पे आरोपित होते हैं और आपके कुछ कर्तव्य अधिकार होते हैं जो राज्य पर शामिल होते हैं। अर्थात एक दूसरे के पूरक होकर जब हम काम करते हैं तब हमारे बीच जो संबंध होता है वही राज्य और नागरिक का संबंध कहलाता है। अब इससे आप समझ सकते हैं कि इस नागरिकता का तात्पर्य है किसी राज्य में सामाजिक और राजनीतिक अधिकार की प्राप्ति ही क्या है, नागरिकता है। अब देखिए, नागरिकता पर कुछ विचारकों ने कथन कहे, कुछ विचारकों ने नागरिकता पर कथन कहे हैं, हम उन पर चर्चा करें। बात करते हैं लास्की, एक महान विचारक जिनके विचार हमेशा राजनीति शास्त्र को बड़ी मजबूती प्रदान करते हैं। ये कहते हैं, अपनी शिक्षित बुद्धि में, अपनी शिक्षित बुद्धि में लोकतंत्र को स्थापित करना, क्या है? नागरिकता है। अपनी शिक्षित बुद्धि में मतलब आप खुद सोचिए कि लोकतंत्र है अर्थात आपका शासन है। लोकतंत्र लोगों का शासन, जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन। आपका शासन है तो आपके, आप शिक्षित हैं, आपका शासन है, आप शिक्षित हैं। शिक्षित का मतलब डिग्री से नहीं कह रहा है वो, वो कह रहा है आप जानते हैं ये बात, हम भारत के लोगों ने मिलकर अपना संविधान, अपना देश बनाया। तो अगर हम अपनी शिक्षित बुद्धि में लोकतंत्र को बनाए हुए हैं तो राज्य के प्रति हम गलत कार्य तो करेंगे नहीं, और हम सोचेंगे राज्य मेरा है इसलिए अपने राज्य को उजड़ने नहीं देंगे। हम क्या करेंगे? अपने राज्य को संवारेंगे, सजाएँगे और विकसित बनाकर सर्वोच्चता पर ले जाएँगे। कौन कह रहा है? लास्की कह रहे हैं, अपने शिक्षित बुद्धि में लोकतंत्र को स्थापित करना ही क्या है? नागरिकता है। विलियम बायर्ड कहते हैं, कर्तव्यों के उचित क्रम व्यवस्था का निर्धारण ही नागरिकता है। बात समझ में आ रही है? कर्तव्यों के उचित क्रम व्यवस्था का निर्धारण ही नागरिकता है। अर्थात आप अपने कर्तव्यों को इस प्रकार क्रमिक तरीके से करते रहे कि आप नागरिक हैं, अपने राज्य के प्रति समर्पित हैं, राज्य के सारे अधिकार, सारे पुरस्कार आपके लिए। आप कहते हैं कि मैं विराट कोहली, अक्षय कुमार जैसे आप जितने नाम आपको याद हो, सानिया मिर्जा, इन सबको नागरिकता में इतनी छूट क्यों मिली है? कुछ लोग दोहरी नागरिकता लेकर हैं, कुछ लोग ऐसे अपवाद के तहत हैं जिन्होंने उस राज्य, उस देश में विवाह संबंध स्थापित किया जो हमारे यहाँ क्या माना गया है, मना किया गया है कि नागरिक ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन वास्तव में उन्होंने अपने देश का नाम अंतरराष्ट्रीय पटल पर गौरवान्वित किया है, इसलिए उन्हें ये छूट मिला पुरस्कार स्वरूप। तो ठीक है भैया, कर्तव्यों का उचित क्रम व्यवस्था आप ही निर्धारित कर लीजिए। आप अपने राज्य के लिए उचित कर्तव्य कर लीजिए, राज्य का नाम सम्मान ऊँचा कर दीजिए, देखिए आपको कुछ विशेष अधिकार मिलते हैं कि नहीं। आपको मिलेगा, आपको लगेगा वास्तव में यूँ ही कोई नायक नहीं बन जाता। हम लोग केवल एक मूवी देख लिए, क्रिकेट का एक हिस्सा देख लिए, हम पहुँच गए हमने देख लिया, अरे वाह, उन्होंने स्वर्ण पदक ला दिया, ये कहना आसान होता है। उसको करने के लिए निरंतर प्रयास करके अंतर्राष्ट्रीय पटल पर अपने देश को सर्वोच्चता पर ले जाना ये कर्तव्य है और यही कर्तव्य आपको अधिकारों की झोलियों से भर देता है और आप फिर एक श्रेष्ठ नागरिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? श्रेष्ठ नागरिक कहलाते हैं। इसी बात को नागरिकता पर महत्व देते हुए अरस्तु ने कहा था, श्रेष्ठ नागरिक ही श्रेष्ठ राज्य के निर्माता होते। अरस्तु ने कहा, कोई राज्य श्रेष्ठ है कैसे पता चलेगा? कोई राज्य सभ्य है कैसे पता चलेगा? आप उस राज्य के नागरिकों को देख लीजिए, अगर नागरिक श्रेष्ठ हैं तो राज्य श्रेष्ठ होगा। एक कहावत कही जाती है कि कोई देश विकसित है कैसे पता चलता है? ये देखा जाता है कि उस देश में निवास करने वाले नागरिक उस देश के कानून, नियमों, विधियों का किस प्रकार से वास्तव में किस सहजता के साथ अनुपालन करते हैं। अगर वो पूर्ण रूप से उसका अनुपालन करते हैं तो ऐसा राज्य निश्चित ही विकसित और सर्वोच्च अथवा श्रेष्ठ राज्य होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ के नागरिक श्रेष्ठ है। ऐसी नागरिकता जिसकी हम बात कर रहे हैं, भारतीय संविधान में भाग दो में नागरिकता का उपबंध किया गया है। भाग दो में नागरिकता का उपबंध किया गया है। भाग दो पूछा जाता है किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक संबंधित है। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में ऐसे नागरिकता के प्रावधान का उल्लेख किया गया है। नागरिकता संशोधन अधिनियम या नागरिकता पर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? तो ये अधिकार संसद के सर्वोच्च अधिकारों में से एक है। भारत में इकहरी नागरिकता का प्रावधान है।
और ऐसी इकहरी नागरिकता भारत में कहाँ से आई? ब्रिटिश संसद से आई। इसका मतलब अब आपको यहाँ एकात्मक शासन प्रणाली के एक स्वरूप का लक्षण दिखा होगा। अर्थात आप राज्य में कहीं से हो, कन्याकुमारी से हो, जम्मू कश्मीर से हो, गुजरात से हो, असम से हो, महाराष्ट्र से हो, अरुणाचल से हो, लद्दाख से हो, इससे मतलब नहीं। आप उस राज्य के निवासी हो सकते हैं, लेकिन नागरिक नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि हमने कभी भी संयुक्त राज्य अमेरिका की इस तर्ज को दोहरी नागरिकता को स्वीकार नहीं किया है। हमने कहा आप राज्य के निवासी हो सकते हैं, लेकिन आप नागरिक कहाँ के होंगे? भारत के नागरिक होंगे। कौन होंगे? भारत के नागरिक होंगे। अब बात किया जाए, भारतीय संविधान में नागरिकता शब्द की परिभाषा कहाँ है? नागरिकता शब्द की परिभाषा भारतीय संविधान में कहीं नहीं है। मैंने बताया ना, ये भाववाचक संज्ञा है। ये महसूस करिए, आप नागरिक हैं, आपको अधिकार दिया गया, और अगर आप नागरिक हैं तो आपके पास कुछ विशेष अधिकार हैं भाग तीन के, जो गैर नागरिक अथवा विदेशियों के पास नहीं, अथवा विदेशियों के पास नहीं है। ऐसा अधिकार कौन सा है? आप कहते हैं ऐसा अधिकार अनुच्छेद पंद्रह है, अनुच्छेद सोलह है, अनुच्छेद उन्नीस है, अनुच्छेद उनतीस है, अनुच्छेद तीस है। बात समझ में आ रही है? अगर आप भारत के नागरिक हैं और आप ये जानते हैं कि भारत में, भारतीय संविधान में नागरिकता की परिभाषा नहीं दिया है, लेकिन विशेष अधिकार हमें मिला है, इन अनुच्छेद के माध्यम से भारतीय संविधान ने हमें विशेष अधिकार दिया है। अगर हम भारत के नागरिक हैं तो हमें किसी भी लोक पद पर खड़े होने का और किसी भी लोक पद पर खड़े व्यक्ति को अपना मत देने का सारा अधिकार है। हम किसी भी, चाहे वो राष्ट्रपति का पद हो, राज्यपाल का पद हो, या कोई भी संसद का पद हो, अगर हम भारत के नागरिक हैं तो भारत के नागरिक होने के नाते हमें यह अधिकार है कि हम उस पद पर खड़े हों, चुनाव लड़ें अथवा चुनाव में खड़े हुए प्रतिनिधि को अपनी स्वेच्छा से अपना मत दें। किसी का दबाव नहीं है। भारत ने कभी भी अमेरिका की इस पद्धति का अनुसरण नहीं किया कि अमेरिका कहता है कि अमेरिका का राष्ट्रपति बनने के लिए ऐसे व्यक्ति को जन्म से अमेरिका का नागरिक होना होगा। भारत ने इनकार कर दिया। भारत ने कहा, आप अगर हमारे यहाँ के नागरिक हैं तो जन्म से नागरिकता की बाध्यता आप पर आरोपित नहीं होती। बात समझ में आ रही है? यहाँ तक क्लियर हुआ है? इसका मतलब अभी हमें बहुत कुछ पढ़ना है। याद होगा आपको एक विचारक मार्शल है, इन्होंने नागरिकता का वर्गीकरण कर दिया। अभी हमें और भी बहुत कुछ पढ़ना है। एक तो नागरिकता के स्वरूप पढ़ना है, दूसरा हमें यह जानना है कि वास्तव में विदेशी व्यक्ति कौन है, एनआरआई कौन है, दोहरी अधिकार लेने वाले कौन है, ओवर सिटीजन इंडियन कौन है। फिर हमें यह देखना है कि नागरिकता कब तात्विक नागरिकता कहलाती है, नागरिकता कब सामाजिक नागरिकता कहलाती है। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में आरंभ के पाँच से दस तक के नागरिकता के प्रावधान क्या हैं? अनुच्छेद ग्यारह जो कि नागरिकता संशोधन अधिनियम 1935 द्वारा आया, जो पाँच प्रावधानों को देता है, वो किस प्रकार आधारित है? यानी हमें ऐसे नागरिकता जो हमें देखने में बहुत छोटा लगा, इस पर अभी बहुत विस्तृत चर्चा करना है। आरंभ हुआ एथेंस में अरस्तु के कर्तव्य से, और वर्तमान फ्रांस और इंग्लैंड ने इसे अधिकारों का क्या कर दिया, सार्वभौमिकता अधिकार बना डाला। लोगों ने कहा यह हमारा अधिकार है क्योंकि हमने यहाँ से जन्म लिया है, हमने जन्म लिया है तो सारे अधिकार हमें स्वतः समाहित हैं। कहा गया ठीक है तो कर्तव्य करिए, अपने राज्य को ऊंचाई पर ले जाइए, विशेष अधिकार देंगे। संविधान ने कहा और वो करके दिखाया। पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये ऐसे अनुच्छेद हैं जो केवल और केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इसी क्रम में इसको देखते हुए अब अपनी तैयारी के क्रम को मजबूत करेंगे। मिलते हैं एक अगले नए और बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखें, पढ़ते रहें, आगे बढ़ने के लिए अपने सपनों को किस प्रकार साकार कर सकते हैं उस पर अमल करते रहें। Thank you so much, thank you all.